जय श्री राम सभी भक्तों को जानिए सिंदूर के प्रभावी उपाय, पैसों की तंगी से लेकर करियर तक हर परेशानी होगी छूमंतर। पूजा पाठ और टोटकों में सिंदूर का बहुत महत्व है। सिंदूर के कुछ उपाय कारगर हैं, जिससे संकटों से निजात मिलता है। सिंदूर का हिंदू धर्म में बहुत महत्व है। महिलाएँ इससे अपनी मांग भरती हैं। पूजा पाठ में भी सिंदूर का प्राथमिकता से उपयोग होता है। सिंदूर नारंगी और लाल रंग का होता है। हनुमान जी को नारंगी रंग का सिंदूर चढ़ाया जाता है। टोटके और तंत्र मंत्र में सिंदूर का इस्तेमाल किया जाता है। मान्यता है कि सिंदूर से किए गए टोटके बेहद असरदायक होते हैं। इसे करने से व्यक्ति की जीवन की सभी परेशानियाँ दूर होने लगती है। आइए जानते हैं सिंदूर के प्रभावी टोटके। एक, संकटों से छुटकारा पाने के लिए और आने वाले मुसीबतों से बचने के लिए हनुमान जी को पाँच मंगलवार और पाँच शनिवार को चमेली का तेल और सिंदूर अर्पित करें। गुड़ और चने के प्रसाद का भोग लगाएँ और गरीबों में बांटें। दो, अगर घर में वास्तु दोष है तो दरवाजे पर रोज सुबह सिंदूर लगाएँ। ऐसा करने से नकारात्मकता खत्म होगी। वहीं घर के मुख्य द्वार पर सिंदूर चढ़ी गणेशी की फोटो भी लगाएँ। इससे घर में सुख शांति और समृद्धि रहती है। तीन, एक पान के पत्ते में फिटकरी और सिंदूर बांधकर बुधवार की सुबह या शाम को पीपल के पेड़ के नीचे किसी बड़े पत्थर से दबाकर आ जाएँ, फिर पीछे पलटकर न देखें। ऐसा तीन बुधवार तक करें। इसे पैसों की आवक बढ़ेगी और मान सम्मान में वृद्धि होगी। चार, अगर पैसों की तंगी का सामना कर रहे हैं तो नारियल पर सिंदूर लगाकर उसे लाल कपड़े में बांधकर पूजा करें। मां लक्ष्मी का ध्यान करते हुए नारियल को तिजोरी में रख दें। कुछ ही दिन में आर्थिक स्थिति सुधरने लगेगी। पाँच, किसी परीक्षा या इंटरव्यू में सफलता पाना चाहते हैं, गुरु पुष्य योग या शुक्ल पक्ष के पुष्य योग में भगवान गणेश के मंदिर में सिंदूर दान करें।